नमस्कार मित्रों, मैं हूं आपके साथ अशोक वर्मा। आप देख रहे हैं TV20 NEWS. बने रहिए हमारे साथ। अब खबरों की करते हैं शुरुआत।
ये खबर आपको AZAMGARH से दिखा रहे हैं, जहां पर ताइक्वांडो सेंटर पंचकूला के ट्रेनी सक्षम यादव ने फुजैरा दुबई में गोल्ड मेडल जीता है। आपको बता दें, ताइक्वांडो सेंटर पंचकूला के ट्रेनीज ने फुजैरा ओपन दुबई 2022 में शानदार प्रदर्शन करते हुए गोल्ड मेडल हासिल किया है। देश को 42 किलोग्राम भार वर्ग में सक्षम यादव ने गोल्ड मेडल दिलाया है, जिसने फाइनल में उज्बेकिस्तान के प्लेयर को हराया है। जनपद के अतरौलिया हैदरपुर स्थित मामा विनोद यादव के घर पहुंची सक्षम यादव का लोगों ने जोरदार स्वागत किया है, जिसने गोल्ड मेडल जीतकर जनपद सहित पूरे क्षेत्र का भी नाम रोशन किया है। चौदह वर्षीय सक्षम यादव के पिता आर एस यादव एयरफोर्स में रहते हैं तथा माता सरोज यादव एक गृहिणी है। आपको बता दें, सक्षम यादव की प्रारंभिक शिक्षा एयरफोर्स कॉलेज चंडीगढ़ से हुई है, जिनका एक भाई तेजस यादव कक्षा छः का भी छात्र है। सक्षम यादव ने अपनी जीत का श्रेय कोच हरजिंदर सिंह तथा अपने माता पिता को देती हैं। सक्षम यादव ने बताया कि मुझे अपनी दोस्त से यह प्रेरणा मिली है तथा पहली बार ही मैंने देश के लिए गोल्ड मेडल जीता है। मेहनत और परिश्रम का यह नतीजा रहा कि प्रथम प्रयास में ही मुझे गोल्ड मेडल मिला। हैदरपुर निवासी मामा विनोद यादव के घर सक्षम यादव को बधाई देने वालों का तांता लगा रहा। बधाई देने वालों में मुख्य रूप से पूर्व प्रधान राजू यादव, ज्ञानधनी यादव, विनोद यादव, सन्नी यादव, राहुल यादव, शाहुल यादव समेत लोग मौजूद रहे। आइए सुनाते हैं कि सक्षम यादव gold medal gold medallist व मामा विनोद यादव ने क्या कुछ कहा।
सक्षम यादव।
कहाँ के निवासी, मतलब कहाँ घर है आपका?
पंचकुला हरियाणा में।
आप ताइक्वांडो में कोई गोल्ड मेडल जीते हैं, क्या है इसके बारे में थोड़ा बताइए।
आ, ये हर साल होता रहता है फुजैरा में, यूएई। ये नाइन्थ फुजैरा ओपन था जहाँ पे मैंने India को रिप्रेजेंट किया था और गोल्ड मेडल जीता है।
ये आपको प्रेरणा कहाँ से मिली कि हम ताइक्वांडो के, और किस उम्र में मिली, इसके बारे में बताइए थोड़ा।
ये आ, जब मैं मुश्किल से चौथी या पाँचवीं कक्षा में रही होंगी तो मेरी एक दोस्त जाती थी ताइक्वांडो, तो उसी के साथ साथ मुझे भी इंटरेस्ट आया तो मैंने भी ताइक्वांडो क्लासेस स्टार्ट की, तो उधर से ही फिर मेरी जर्नी स्टार्ट हुई।
पहला ताइक्वांडो क्लास आप कहाँ से स्टार्ट की, अपने घर के पास से या कहाँ से?
ये पापा की पोस्टिंग चेन्नई में थी, तो चेन्नई में स्कूल में ही सिखाते थे, फिर उधर स्कूल में जाना स्टार्ट किया, फिर एकेडमी में, फिर चंडीगढ़ आ गई पापा की पोस्टिंग, फिर यहाँ चंडीगढ़।
हम्म। आप कितनी बार विदेश में गई हो लड़ने या इसके बारे में बताओ थोड़ा।
नहीं नहीं, ये पहली बार था विदेश वाला।
अच्छा, पहली बार ही था।
हाँ जी।
तो आपने गोल्ड मेडल जीता है वहाँ से।
हाँ जी, ये बस शुरुआत है रैंकिंग बनाने के लिए।
इसका श्रेय किसको देना चाहेंगे आप?
ये मेरे coach mister Harjinder Singh and my parents.
क्या आप लोग कोई, कोई कठिनाई का सामना करना पड़ा था इस ऊंचाई तक पहुंचने में?
मेहनत तो बहुत लगती है, मतलब सक्सेस के लिए हार्ड वर्क तो बहुत होता है।
हम्म।
तो मतलब सुबह शाम हमेशा ट्रेनिंग करना और मतलब था बहुत।
आप देश के लिए गोल्ड जीत के लाई हैं, आपको कैसा लग रहा है?
मुझे प्राउड हो रहा है और आगे भी मैं बहुत मेडल की मीन्स मैं और भी मेडल जीत के लाऊंगी।
आगे और कोई विचार है आपका इसके अलावा?
ये तो बस शुरुआत है, ऐसे तो और भी मेडल्स आएंगे बहुत।
भैया आपका
जी विनोद यादव मेरा नाम है।
कहाँ के निवासी हैं?
ये AZAMGARH तुरौलिया उत्तर प्रदेश से हम हैं।
ये आपकी बेटी ने देश के लिए गोल्ड लाया है और किस चीज में लाया है इसके बारे में बताइए।
जी मेरी भांजी है ये और हम लोगों को बड़ी अपार खुशी है कि ये देश के लिए, प्रदेश के लिए, हम लोगों के लिए जीत के लिए आई है।
जी।
बहुत खुशी हम लोग हैं और इसका श्रेय तो बहुत मेहनत करना पड़ा इसे और बहुत परेशानियों का सामना भी झेलना पड़ा यहाँ पहुँचने में और बड़ी दिक्कतें हुई फिर, लेकिन सफल हुई वहाँ।
कैसे आप लोग कैसे जाने कि इसको इस ताइक्वांडो में रुचि है, आप लोगों के परिवार कैसे इसको आगे बढ़ाए?
अब इसकी जो रुचि थी उसी में सब बड़ा सामना करना पड़ा, सब पैसे कौड़ी हर चीज़ सामना तो करना पड़ता है, तो इधर उधर से करके सब व्यवस्था बना के।
अभी आगे का कहाँ कहाँ जा रही है, किस ताइक्वांडो में किस
नेक्स्ट में कहाँ जा रहे हो बेटा?
अभी तो चैम्पियनशिप्स आएंगी तो वो उस पर डिपेंड करता है।
अभी और इसका श्रेय आप मतलब देश के लिए गोल्ड लाई है तो आप इसको श्रेय किसके देंगे, बच्ची के लिए, के लिए कुछ बताइए।
जी। श्रेय तो वो जाता है मम्मी पापा पे ही, बाद में पूरा परिवार है और हम लोग हैं, सारे लोग हैं लगे हुए हैं। हम्म, और देश के लिए आगे भी खेलेगी, हम लोगों की इच्छा है।